नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है सतीश और आपका बहुत बहुत स्वागत है City Digital Store में। फ्रेंड्स, हमने मंगा लिया है T900 ultra smart watch। तो आज की इस वीडियो में इसकी Unboxing करेंगे और इसके सारे फीचर्स और डिटेल्स मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं। साथ ही साथ आपको connect करके भी यहाँ पे दिखाऊंगा कि आपको कैसे connect करना है अपने smartwatch को अपने फोन के साथ। तो वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। फ्रेंड्स, ये T900 ultra smart watch अगर आप खरीदना चाहते हैं तो आप City Digital Store से भी खरीद सकते हैं या फिर अमेजॉन, फ्लिपकार्ट, मीशो कहीं से भी इजिली अवेलेबल है, आसानी से आप खरीद सकते हैं। फ्रेंड्स, इसकी प्राइसिंग की बात करूं तो 700-800 में इजिली अवेलेबल है, कहीं से आप इसको खरीद सकते हैं। तो चलिए फटाफट इसकी Unboxing करते हैं और इसके फीचर्स मैं आपको बता देता हूं। बॉक्स को ओपन करते हैं तो फ्रेंड्स देखिए कुछ इस तरीके से आपको यहाँ पे दिख जाएगा। सबसे ऊपर आपको यहाँ पे यूजर मैनुअल दिख जाएगा जो कि चाइनीज में और इंग्लिश में यहाँ पे लिखा हुआ है, तो आप पढ़ भी सकते हैं। मेरे पास फ्रेंड्स पढ़ने का टाइम तो है नहीं, तो इसको साइड में रखते हैं हम। तो यहाँ पे फाइनली हमारा स्मार्ट वॉच आपको मिल जाता है। सबसे पहले ये स्ट्रेप आपको ऑरेंज कलर में ओशियन स्ट्रेप देखने के लिए मिल जाएंगे। स्ट्रेप की क्वालिटी की बात करूँ तो फ्रेंड्स आपको स्ट्रेप ठीक ठाक मिल जाएंगे, यहाँ पे आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी। इसके साथ ही फ्रेंड्स हमको यहाँ पे वायरलेस चार्जिंग का सपोर्ट देखने के लिए मिल जाता है, तो चार्जिंग आप वायरलेस करेंगे। फ्रेंड्स, ये फाइनली हमारा जो स्मार्ट वॉच है कुछ इस तरीके से यहाँ पे रखा हुआ है, तो हम इसको निकालते हैं। फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं इस पे रैपर लगाया गया है, तो रैपर को हम हटाते हैं यहाँ पे। और स्क्रीन पे भी फ्रेंड्स हमको स्क्रीन गार्ड यहाँ पे मिला है। तो स्मार्ट वॉच की बात करूँ तो फ्रेंड्स ये मेटल बॉडी के साथ यहाँ पे आता है और यहाँ पे पीछे आपको प्लास्टिक दिया गया है। सेंसर इसका बिल्कुल फेक दिया गया है फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं। हालांकि इसमें 3 बटन दिए गए हैं, तीनों ही वर्किंग है। यहाँ पे आपको स्पीकर मिल जाएगा, यहाँ पे आपको बटन मिल जाएगा और यहाँ पे 3 बटन है यहाँ पे, ठीक है फ्रेंड्स। तो हम इस बटन को दबा के इसको सिंपली ऑन करेंगे। चलिए ऑन करते हैं, ऑन होता है कि नहीं होता है। तो फ्रेंड्स चार्ज ये बिल्कुल नहीं है, तो सबसे पहले इसको चार्ज में लगाएंगे। तो लगभग 1.5 घंटा चार्ज करने के बाद फ्रेंड्स जैसे ही मैंने इसको चार्ज में से निकाला तो ये अपने आप ऑन हो गया था। तो सिंपली हम इसी बटन को दबा के इसको ऑफ किए थे और फिर से इसी बटन को दबा के हम यहाँ पे आपके सामने ऑन कर रहे हैं। यहाँ पे जैसे ही हम बटन को दबा के रखेंगे फ्रेंड्स देखिए कुछ इस तरीके से ये ऑन हो रहा है, ठीक है। उसके बाद फ्रेंड्स आपको कुछ इस तरीके का इंटरफेस दिख जाएगा। इस बटन से आप wallpaper को चेंज कर सकते हैं। 5-6 तरीके के इसमें wallpaper मिल जाएंगे, जिसमें 2 wallpaper आपको यहाँ पे चलते हुए मिल जाएंगे, 2-3, ठीक है। और यहाँ पे आपका हॉर्स का कलर भी यहाँ पे चेंज होता है। बिल्कुल ही T800 ultra smart watch की तरह है, लेकिन इसका जो स्क्रीन है और इसका जो साइज है वो बड़ा है। 2.09 का यहाँ पे आपको डिस्प्ले मिल जाता है और उसमें आपको 1.8 का ही डिस्प्ले मिलता है T800 में, ठीक है। तो ये इसमें अंतर है, बाकी सारे फीचर्स हमको सेम लगे हैं फ्रेंड्स। तीनों ही बटन इसके भी वर्किंग है फ्रेंड्स। इस बटन से आप जो चाहे वो खोल सकते हैं। अभी क्लिक करने पे स्पॉट खुल रहा है, इसको चेंज करने का ऑप्शन आपको इसके अंदर मिल जाता है सेटिंग में।
इस बटन से आप मेनू को खोल सकते हैं और डबल क्लिक पे मेनू स्टाइल कुछ इस तरीके से चेंज होता है, आप देख सकते हैं। यहाँ पे 6 तरीके के आपको मेनू स्टाइल यहाँ पे मिल जाएगी, ठीक है। तो आपको कोई दिक्कत नहीं होगा। इस तरीके से आपको मेनू स्टाइल यहाँ पे मिल जाती है और अपने आप ये बड़ा हो जाता है। ज़्यादा यहाँ छोटा कीजिएगा तो अपने आप ये बड़ा हो जाएगा, ठीक है। और इस तरीके से आप wallpaper भी यहाँ पे चेंज कर सकते हैं। तो ये वर्किंग है आपका जो ये बटन है, और राउंड राउंड में भी वर्किंग है और क्लिक करने पे भी आपको मेनू खोल के ये दे देता है। डबल क्लिक करने पे ऐसे आपके फीचर्स यहाँ पे शो हो जाते हैं। इस बटन से आप क्या करते हैं कि यहाँ पे ऑफ और ऑन कर सकते हैं और लाइट को भी बंद कर सकते हैं और ओपन भी कर सकते हैं आप, ठीक है। तो कुछ इस तरीके से आपको ये मिल जाती है। उसके बाद फ्रेंड्स मैं आपको बताऊं तो इसमें स्प्लिट स्क्रीन का ऑप्शन इस साइड से मिल जाता है। ऊपर से आपको मैसेज देखने के लिए मिल जाएगा, नीचे से आपको ये फीचर्स देखने के लिए मिल जाएंगे, जिसमें यहाँ पे ब्लूटूथ कॉलिंग का फीचर आपको मिल जाएगा, ठीक है। यहाँ पे आपके मेन्यू स्टाइल चेंज कर सकते हैं जो 6 तरीके के हैं। यहाँ पे आपको म्यूजिक मिल जाएगा, तो कनेक्ट करने के बाद आप साउंड को घटा बढ़ा सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे टॉर्च मिल जाएगा, टॉर्च में ब्राइटनेस फुल हो जाती है तो थोड़ा सा लाइट बढ़ जाती है। उसके बाद यहाँ पे फ्लाइट मोड मिल जाएगा। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पे आपको do not disturb का भी ऑप्शन मिल जाएगा, ठीक है। तो ये 6 फीचर्स आपको नीचे से स्क्रॉल करने पे मिल जाते हैं। उसके बाद फ्रेंड्स आप इधर से स्क्रॉल करते हैं तो आप wallpaper यहाँ से चेंज कर सकते हैं, ठीक है। इस तरीके से आपको ये सारे फीचर्स देखने के लिए मिल जाते हैं इसमें। फ्रेंड्स मैं आप एक एक करके आपको सारी सेटिंग्स बता देता हूँ। तो सबसे पहले यहाँ पे डायलर मिल जाता है, ब्लूटूथ से कनेक्ट करने के बाद आप इसको यूज कर सकते हैं। उसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पे फोन कॉल्स मिल जाएगा, ठीक है। हार्ट रेट, ब्लड ऑक्सीजन, यहाँ पे हेल्थ रिलेटेड जितने भी ECG, sports, यहाँ पे जितने भी फीचर्स हैं वो सब सेंसर रिलेटेड हैं फ्रेंड्स। तो सेंसर इसका फेक है तो हम इस सबको अवॉइड करेंगे फ्रेंड्स। इसमें मिल तो सभी जाते हैं लेकिन इस पर थोड़ा सा अभी आप विश्वास मत कीजिएगा। कैमरे का फीचर आपको मिल जाता है यहाँ पे, तो आप फोन के कैमरे को कंट्रोल कर सकते हैं, आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी। ब्लड प्रेशर आप यहाँ पे फालतू का दिया गया है। म्यूजिक को आप कंट्रोल कर सकते हैं अपने फोन के म्यूजिक को, तो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। उसके बाद यहाँ पे रीसेट कर सकते हैं। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पे आपको वेदर भी मिल जाता है और लुकिंग फॉर मिल जाता है। तो वेदर का क्या है कि अपने फोन के हिसाब से जब कनेक्ट रहेगा तो यहाँ पे शो करेगा। लुकिंग फॉर में क्या होता है कि फ्रेंड्स आप अपने स्मार्ट वॉच से अपने फोन को, अपने फोन से अपने स्मार्ट वॉच को ढूंढ सकते हैं। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पे आपको स्लीप मिल जाता है, तो स्लीप मॉनिटरिंग आप कर सकते हैं, ठीक है। सेंसर ही इसका फेक है तो क्या ही स्लीप मॉनिटरिंग करेगा फ्रेंड्स। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पे आपको होम स्टाइल मिल जाता है, वही मेनू स्टाइल आपका 6 तरीके का आपको मिल जाता है। मैसेज आपको मिल जाते हैं तो मैसेज आप देख सकते हैं। स्टॉप वॉच इसका सही से वर्किंग करता है, आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी, आराम से आप इसको यूज कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद आपको यहाँ पे आपको QR code मिल जाता है ऐप को डाउनलोड करने के लिए, तो इसको स्कैन करके आसानी से आप ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पे आपको सेटिंग दिख जाती है, तो सेटिंग में आपको बहुत सारे फीचर्स मिल जाते हैं। जैसे यहाँ पे change the watch, watch face को आप यहाँ से चेंज कर सकते हैं, अपग्रेड कर सकते हैं अपने फ़ोन से कनेक्ट करने के बाद। उसके बाद यहाँ पे सीरी का आपको ऑप्शन मिल जाता है, तो यहाँ पे अगर आप एंड्रॉयड फ़ोन यूज़ कर रहे हैं तो सीरी पे क्लिक कीजिएगा तो आपके फ़ोन का जो है यहाँ पे गूगल असिस्टेंट ही खुलेगा। अगर आईफोन यूजर हैं तो आप सीरी को यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे अबाउट मिल जाता है, वॉच के बारे में आपको पता चल जाएगा।
उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पे लैंग्वेज मिल जाती है, तो लैंग्वेज इंग्लिश ही इसका सही है। उसके बाद कोई फालतू का लैंग्वेज आपको इसमें मिल जाता है। फ्रेंड्स यहाँ पे आप टाइम और डेट सही कर सकते हैं, ऐप से कनेक्ट करने की कोई ज़रूरत नहीं है अगर सिर्फ आपको टाइम और डेट यहाँ पे देखना है तो, ठीक है फ्रेंड्स। यहाँ पे क्लिक करके आप आसानी से डेट को सेट कर सकते हैं, ठीक है, टाइम को सेट कर सकते हैं। इसमें 12 आवर्स का टाइम का प्रॉब्लम है फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको 24 आवर्स का ही टाइम मिलेगा, T800 हो या फिर T900 हो। इसमें 12 आवर्स के लिए फ्रेंड्स आपको क्या करना होता है कि 12 आवर्स के लिए वही वॉच फेस एक मिल जाता है यहाँ पे, जिसमें 12 घंटे का यहाँ पे टाइम शो करता है। तो इसी में आप 12 आवर्स का टाइम देख सकते हैं। अगर ऐसे वाले में चाहते हैं कि आप 12 आवर्स का टाइम देखें तो नहीं देख पाएंगे, इसमें 24 आवर्स का ही आपको बताता है, ठीक है। तो इसमें सारी चीज़ों को मैं डिस्कस कर रहा हूँ, तो ये थोड़ा सा प्रॉब्लम फ्रेंड्स इसमें देखने के लिए मिल सकती है आपको। इसमें टाइम जो है 12 आवर्स में आप नहीं कर पाएंगे। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पे बैकलाइट का ऑप्शन है, तो मैंने 3 मिनट पे करके रखा है ताकि लाइट इसका जल्दी जल्दी बंद ना हो। उसके बाद गो बैक टाइम आपको यहाँ पे 1 आवर तक मिल जाता है। तो अगर आप इसको 1 आवर कर देते हैं तो जल्दी से ये बैक जाएगा नहीं, कम से कम 3 मिनट तक लाइट ही बंद होगी, उसके बाद ही ये बैक जाएगा, मतलब इसका जो फीचर है वो बैक करेगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे बेड लैम्प का ऑप्शन मिल जाता है, तो इसको कैसे यूज करना है पता नहीं। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पे आपको साइड की सेटिंग मिल जाती है, तो यही है साइड की फ्रेंड्स, इसको आप इससे कंट्रोल कर सकते हैं, इससे जो खुलवाना चाहें आप खुलवा सकते हैं। यहाँ पे आप साइड की पे क्लिक कीजिएगा, उसके बाद यहाँ पे आपको सारे ऑप्शन मिल जाएंगे, ठीक है। यहाँ से आपको गेम भी मिल जाएगा। अगर आप गेम पे क्लिक कर देते हैं और इस बटन को दबाते हैं तो आपको यहाँ पे गेम ही खुलता हुआ दिखेगा। अभी ये स्पॉट खुल रहा था, अभी क्लिक करेंगे तो गेम खुल जाएगा। देखिए एक ही गेम है, इसमें कुछ इस तरीके से रन कर रहा है, ठीक है। तो इस तरीके से आप यहाँ पे गेम को या फिर जो चाहे आप कर सकते हैं। आपको क्या करना है कि यहाँ पे मोड पे क्लिक करना है, उसके बाद यहाँ पे आपको साइड की सेटिंग का ऑप्शन मिल जाता है, ठीक है। इसमें सारे फीचर्स आपको दिए गए हैं, मैसेज भी आपको मिल जाएगा। तो मैसेज के लिए ऊपर से स्क्रॉल करेंगे, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। यहाँ पे मैं स्पॉट ही कर देता हूँ, उसके बाद बैक चलते हैं। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए स्प्लिट स्क्रीन का ऑप्शन है, इधर से जो स्प्लिट स्क्रीन आता है उसको आप ऑन ऑफ कर सकते हैं। यहाँ पे स्क्रीन को आप ऐसे हिलाने पे फोटो खींच जाएगा, फिर लाइट आ जाएगी, इसको भी आप ऑन करके रखिएगा। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पे आपको ब्राइटनेस सेटिंग का ऑप्शन मिल जाती है, तो ब्राइटनेस को यहाँ से आप कंट्रोल कर सकते हैं, ज़्यादा कम कर सकते हैं। तो ये सारी सेटिंग्स फ्रेंड्स आपको मोड में मिल जाती है। उसके बाद यहाँ पे फेसबुक, ट्विटर, व्हाट्सएप सब कुछ फेक है, किसी पे भी आप क्लिक कीजिएगा तो मैसेज ही खुलेगा, यहाँ पे आप देख लीजिए, ठीक है। तो ये सारे मैसेजेस आप देख सकते हैं जरूर, लेकिन इसमें व्हाट्सएप फेसबुक आप चला नहीं सकते हैं। फेसबुक का मैसेज, ट्विटर का मैसेज, व्हाट्सएप का मैसेज आप अपने स्मार्ट वॉच पे देख जरूर सकते हैं, लेकिन इसमें चला नहीं सकते फेसबुक को और व्हाट्सएप को। उसके बाद यहाँ पे गेम मिल जाता है, तो एक ही गेम है यहाँ पे आपको मैंने दिखा दिया है। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पे कैलेंडर मिल जाता है, अच्छे से वर्किंग है, कोई दिक्कत नहीं है। कैलकुलेटर भी अच्छे से वर्किंग है, कोई दिक्कत नहीं है यहाँ पे, ठीक है। तो आप इसको यूज कर सकते हैं। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पे ब्रेथ एक्सरसाइजेज आपको मिल जाती है, तो ब्रेथ भी आप कर सकते हैं। यहाँ पे कब इनहेल करना है और कब एक्सटर्न करना है आपको यहाँ पे मिल जाएगा, तो आप सांस ले सकते हैं, छोड़ सकते हैं, एक्सरसाइजेज कर सकते हैं। तो ये सारे फीचर्स आपको T900 ultra smart watch में मिल जाती है। तो चलिए फ्रेंड्स अब इसके स्ट्रेप को लगाते हैं और इसको फोन के साथ अपने ऐप के साथ कनेक्ट करके बताते हैं कि कैसे आपको कनेक्ट करना है और कैसे सारे फीचर्स को यूज करना है।
तो स्ट्रेप लगने के बाद फ्रेंड्स आपका स्मार्ट वॉच कुछ इस तरीके से दिखने वाला है, ठीक है, आप देख सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स अब बात कर लेते हैं कि अपने स्मार्ट वॉच को अपने फोन के साथ कैसे connect करना है। तो फ्रेंड्स T900 जो ultra smart watch है वो connect होता है Hiwatch pro app से, यहाँ पे आप देख सकते हैं। तो Hiwatch pro app को कैसे डाउनलोड करना है, कैसे connect करना है, सब कुछ इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। कॉलिंग फीचर को कैसे यूज करना है ये भी आपको पता चल जाएगा, तो वीडियो को बस आप देखते रहिए, ठीक है फ्रेंड्स। सबसे पहले आपको क्या करना है कि नीचे से स्क्रॉल करना है और यहाँ पे जो ब्लूटूथ का ऑप्शन है यहाँ पे आपको ऑन कर लेना है। जैसे ही इसको ऑन करते हैं तो ब्लूटूथ कॉल के लिए आप एलिजिबल हो जाते हैं। ब्लूटूथ का जो डुअल मोड है वो ऑन हो जाता है आपका। फ्रेंड्स आपको ही पता होगा जो स्मार्ट वॉचेस कॉलिंग वाले जो स्मार्ट वॉचेस होते हैं दो तरीके से आपके फोन के साथ connect होते हैं, तो आपको ध्यान रखना है कि ये ऑफ नहीं रहना चाहिए। और यहाँ पे आपको क्या करना है सबसे पहले कि अपना ब्लूटूथ ऑन करना है, ऐप को डाउनलोड नहीं करना है। यहाँ पे सबसे पहले आपको ब्लूटूथ ऑन करना है। ब्लूटूथ ऑन करने के बाद फ्रेंड्स आपको सर्च करना है यहाँ पे, ठीक है। सर्च कीजिएगा तो आपका जो T900 ultra smart watch आएगा। दो तरीके से यहाँ पे connect होता है फ्रेंड्स, मैंने आपको बताया। तो यहाँ पे ऐप के लिए आएगा, दूसरा यहाँ पे फोन कॉल्स के लिए आएगा। मैं इस पे क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे देखिए app needed using this device, इसको पेयर करने से आपको कोई फायदा नहीं है, इसको कैंसिल करते हैं। हम इसको connect करेंगे T900 जो ऊपर वाला यहाँ पे शो कर रहा है, यहाँ पे जो हेडफोन का सिंबल आ रहा है, ठीक है फ्रेंड्स, इस पर क्लिक करेंगे, इसको पेयर कर लेंगे हम, ठीक है फ्रेंड्स। यहाँ पे जैसे ही पेयर करेंगे तो हम यहाँ पे कॉलिंग फीचर को आसानी से यूज कर पाएंगे। यहाँ पे आपको कोई दिक्कत नहीं होगी कॉलिंग फीचर को यूज करने के लिए। तो फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए पेयरिंग का ऑप्शन आ गया, तो हम इसको पेयर कर लेते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। यहाँ पे देखिए connected for calls and audio लिख के आ गया है, आप देख सकते हैं। यहाँ पे सेटिंग पे क्लिक कीजिएगा तो कॉल्स के लिए और ऑडियो के लिए आप एलिजिबल हो, ठीक है। ऑडियो भी सुन सकते हो और कॉल भी देख सकते हो, आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी। तो हम फ्रेंड्स यहाँ पे कॉलिंग करके अपने फ़ोन से पहले टेस्ट करते हैं। यहाँ पे 1 2 3 पे हम कॉल करेंगे कि हमारे स्मार्ट वॉच में शो कर रहा है कि नहीं कर रहा है। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे कॉलिंग फीचर हमारा शो कर रहा है, कुछ इस तरीके से यहाँ पे शो कर रहा है, ठीक है। तो कोई दिक्कत नहीं है, यहाँ से भी आप फ़ोन को काट सकते हैं, यहाँ पे आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। कॉलिंग करो स्मार्ट वॉच से तो देखते हैं कि कॉल यहाँ पे हो रहा है कि नहीं। 1 2 3 पे मैं यहाँ से भी कॉल करूंगा तो कुछ इस तरीके से आपके फ़ोन में भी कॉलिंग हो जा रही है, आपको कोई दिक्कत नहीं है। अगर आप यहाँ पे contact save करेंगे तो किसी भी नंबर पे आप कॉल कर पाएंगे, कोई दिक्कत नहीं आएगी। यहाँ पे देखिए फ़ोन बुक जो है इसका अभी खाली है क्योंकि हमने ऐप से connect नहीं किया है और यहाँ पे contact save नहीं किया है, ठीक है। तो contact save करने के लिए, फोटो लगाने के लिए, ये सारे फीचर्स को यूज़ करने के लिए, जैसे मैसेज हो गया व्हाट्सएप का, फेसबुक का, उसके लिए आपको ऐप से इसको connect करना ही पड़ेगा, ठीक है। तो चलिए ऐप से connect करते हैं। तो ऐप को डाउनलोड करने का जो QR code है फ्रेंड्स आपको स्मार्ट वॉच में मिल जाता है। आपको क्या करना है कि यहाँ पे QR code पे सिंपली क्लिक करना है और आपका जो QR code है यहाँ पे शो हो जाएगा, ठीक है। तो आपको क्या करना है कि क्रोम ब्राउजर खोलना है अपने फ़ोन का उसके बाद फ्रेंड्स आपको क्या करना है कि यहाँ कैमरे का लोगो दिख जाएगा, तो यहाँ पे क्लिक कीजिएगा तो आपका कैमरा खुल जाएगा, ठीक है। और उसके बाद आपको QR code को स्कैन करना है कुछ इस तरीके से। जैसे ही आप स्कैन कीजिएगा फ्रेंड्स यहाँ पे आपको लिंक मिल जाएगी, तो यहाँ पे आपको सर्च कर लेना है, ठीक है। जैसे ही आप सर्च कीजिएगा तो फ्रेंड्स यहाँ पे आपको क्या कर देगा कि साइट खोल देगा ऐप का। साइट खुलने के बाद फ्रेंड्स आपके सामने इस तरीके का इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पे Hiwatch pro app है जो इस स्मार्ट वॉच से कनेक्ट होता है। फ्रेंड्स मैंने आपको पहले ही बताया था, यहाँ पे Hiwatch pro app लिखा हुआ था। फ्रेंड्स यहाँ पे आपको दो ऑप्शन दिख जाएंगे, एक एप्पल स्टोर का और गूगल प्ले स्टोर का। तो हम एंड्रॉयड यूजर हैं तो गूगल प्ले स्टोर पर सिंपली क्लिक करेंगे। तो हमने फ्रेंड्स यहाँ पे Hiwatch pro app को पहले से डाउनलोड करके रखा है ताकि वीडियो बनाने में आसानी हो। तो सिंपली हम इसको ओपन करेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स ओपन पे क्लिक करते हैं। ओपन पर क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पे आपसे यूजर प्रोटोकॉल पूछा जाएगा, तो सिंपली आपको इसको एग्री कर देना है। यहाँ से एग्री कर देने के बाद फ्रेंड्स आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आ जाएगा, जिसमें होम पेज है Hiwatch pro app का। इसमें आपके स्टेप शो करेंगे, यहाँ पे destination, calories, target, heart rate monitoring, ये सब शो करेगा, ठीक है। उसके बाद सिंपली आपको सेट पे क्लिक करना है। सेट पे क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स आपके सामने यहाँ पे कुछ इस तरीके का इंटरफेस आ जाएगा, जिसमें आपको सारे फीचर्स यहाँ पे शो करेंगे, ठीक है। और यहीं से आपका स्मार्ट वॉच भी कनेक्ट होगा। सबसे पहले ऊपर देखिए यहाँ पे डिस्कनेक्टेड डिवाइस डिस्कनेक्टेड लिख के आ रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे फ्रेंड्स अभी डिस्कनेक्ट है, कनेक्ट नहीं हुआ है। कनेक्ट करने के लिए फ्रेंड्स हमको यहाँ पे bind device to explain more feature पे क्लिक करना है। जैसे ही इस पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे नियरबाय डिवाइस को अलाउ करने के लिए बोलेगा, तो अलाउ कर देना है। उसके बाद लोकेशन का जो परमिशन है आपको देना पड़ेगा, ठीक है। तो लोकेशन को यहाँ से ओके करेंगे। तो सिंपली फ्रेंड्स हमको यहाँ पे लोकेशन को ऑन कर लेना है, ठीक है। उसके बाद आपको बैक चले जाना है। बैक जाने के बाद फिर से आपको इसी पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स आपका जो स्कैन है यहाँ पे स्टार्ट हो गया है, आप देख सकते हैं। और t900 ultra smart watch यहाँ पे सर्च में आ गया है। तो सिंपली हमको इस पे क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करेंगे फ्रेंड्स यहाँ पे बेस कनेक्शन होगा, टाइम सेटिंग होगी, यूजर प्रोफाइल सेटिंग होगी। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे कंप्लीट हो गया बेस कनेक्शन, यहाँ पे टाइम सेटिंग कंप्लीट होगा, यूजर प्रोफाइल सेटिंग कंप्लीट होगा। तो इस तरीके से सारी सेटिंग्स कंप्लीट हो जाएगी। उसके बाद फ्रेंड्स आप देखिएगा कि आपका जो स्मार्ट वॉच है यहाँ पे कनेक्ट हो चुका है, t900 ultra लिख के आ रहा है। उसके बाद आप यहाँ पे सारी सेटिंग्स, सारे फीचर्स आसानी से यूज कर पाएंगे। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पे आपको मिशन का ऑप्शन मिलता है, जिसमें आपको यहाँ पे वॉकिंग करना है, रनिंग करना है, बाइकिंग करना है, तो आप यहाँ पे कर सकते हैं। यहाँ पे माइंड का ऑप्शन मिलता है, तो इसमें आप यहाँ पे प्रोफाइल क्रिएट कर सकते हैं, इसको लॉगिन कर सकते हैं, ठीक है। तो हमको सेट पे क्लिक करना है। सेट में हमको सारी सेटिंग्स यहाँ पे मिल जाती है, तो एक एक करके आपको मैं बता देता हूँ। तो सबसे पहले सेटिंग की फ्रेंड्स बात करें तो यहाँ पे राइज टू वॉल का आपको फीचर मिल जाता है। तो सिंपली आपको इस पे क्लिक करना है, इसको ऑन कर दीजिएगा तो यहाँ पे फ्रेंड्स जब आप हाथ का मोमेंट कीजिएगा तो लाइट अपने आप यहाँ पे चली जाएगी, तो इसको आप ऑन ही रखिएगा, ठीक है। उसके बाद आप अलार्म लगा सकते हैं, यहाँ से यहाँ पे क्लिक कीजिएगा, आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। तो यहाँ से फ्रेंड्स अपना टाइम सेट कर सकते हैं और यहाँ से आप दिन सेट कर सकते हैं। कंफर्म पे क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पे आपका अलार्म लग जाएगा, यहाँ से आप डिलीट भी कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आपको ये फीचर मिल जाता है। उसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पे सेकेंडरी रिमाइंडर का ऑप्शन मिल जाता है, तो इसको ऑन कर दीजिएगा तो आपका स्मार्ट वॉच बताएगा कि आप कितना देर बैठ चुके हैं, एक एक घंटे पे आपको यहाँ पे अलार्म करके बताएगा, ठीक है।
उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पे आपको फाइंड डिवाइस का ऑप्शन मिल जाता है। जैसे ही आप फाइंड पर क्लिक करते हैं तो आपके स्मार्ट वॉच में यहाँ पे वाइब्रेशन होगा और बताएगा कि मैं यहाँ पे हूँ। तो इस तरीके से आप फ्रेंड्स अपने स्मार्ट वॉच को ढूंढ सकते हैं। उसके बाद फ्रेंड्स मैं बात करूं तो यहाँ पे रिमोट शटर का ऑप्शन मिल जाता है, इस पे क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पे अलाउ करने को बोलेगा तो अलाउ कर दीजिएगा, तो आपका जो कैमरा है यहाँ पे खुल जाएगा। ठीक है, कैमरा खुल जाने के बाद यहाँ पे आप क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पे देखिए 3 सेकेंड टाइम लेगा और आपका यहाँ पे फोटो खींच गया है, आप देख सकते हैं। तो इस तरीके से आप फोटो खींच सकते हैं। यहाँ पे सेक करने पर भी फोटो खींचता है क्योंकि हमने सेक का जो फीचर है ऑन करके रखा है, इसमें एक सेक का फीचर मिलता है नीचे, तो इस तरीके से भी फोटो यहाँ पे खींच जाती है। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पे मैसेज प्रेस का आपको ऑप्शन मिल जाएगा, तो सिंपली इस पे क्लिक कीजिएगा तो सबसे ऊपर फ्रेंड्स यहाँ पे आपको कॉल रिमाइंडर का ऑप्शन मिल जाएगा, तो इसको ऑन कीजिएगा। ठीक है, ताकि जो कॉल आए आपके फोन पे आपके स्मार्ट वॉच में भी शो करे, यहाँ पे आपको बताए। ठीक है फ्रेंड्स, तो यहाँ पे आपको एग्री कर देना है। उसके बाद यहाँ पे आपको अलाउ करना पड़ेगा कॉल लॉग्स को, contact को और फोन मैनेजर को। ठीक है, तो यहाँ पे इसको अलाउ कर दीजिएगा। उसके बाद फ्रेंड्स आपको SMS reminder का ऑप्शन मिल जाएगा, तो इसको भी ऑन कर लीजिएगा। ठीक है, एग्री कीजिएगा, यहाँ पे अलाउ कर दीजिएगा मैसेज को, तो मैसेज भी कोई आएगा आपके सिम पे तो आपको स्मार्ट वॉच में पता चल जाएगा। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पे आप व्हाट्सएप को, इंस्टाग्राम को, स्काइप को, जिसको जिसको चाहे आप यहाँ पे ऑन कर सकते हैं। जैसे ही फ्रेंड्स यहाँ पे आप इसको ऑन कीजिएगा तो ये नोटिफिकेशन एक्सेस करने के लिए बोलेगा, तो यहाँ पे ओपन पे क्लिक कीजिएगा तो ये लेके चला जाएगा नोटिफिकेशन एक्सेस में। तो हम लोग Hiwatch pro app use कर रहे हैं तो इसको यहाँ से ऑन करेंगे। ऑन करेंगे तो यहाँ पे अलाउ करने के लिए बोलेगा तो अलाउ कर दीजिएगा, तो ये ऑन हो जाएगा। उसके बाद आपको बैक चले जाना है। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पे आपको परमिशंस दे देनी है ताकि इंस्टाग्राम पे कोई मैसेज आए, व्हाट्सएप पे कोई मैसेज आए, फेसबुक पे कोई मैसेज आए तो आपके स्मार्ट वॉच पे शो करे। तो ये सारी परमिशंस आप यहाँ से दे सकते हैं। यहाँ पे सेट सक्सेसफुली लिख के आ जाएगा और ये ऑन हो जाएगा। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पे आप contact को सेव कर सकते हैं। ठीक है, contact पे क्लिक कीजिएगा। उसके बाद आपको यहाँ पे प्लस पे क्लिक करना है। प्लस पे क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पे आपको क्लिक करना है और एक एक करके आपको contact को सेव करना पड़ेगा यहाँ पे। ठीक है फ्रेंड्स, तो मैं ये वाला यहाँ पे contact save करूंगा, यहाँ पे ओके करूंगा तो ये contact यहाँ पे सेव हो जाएगा। यहाँ पे SOS में है ये SOS का ये मतलब होता है कि आप डायरेक्टली यहाँ से इसको कॉल कर सकते हैं। SOS का फीचर आपको यहाँ पे मिलता है, तो डायरेक्टली यहाँ पे अमन को कॉल हो जाएगा। जैसे ही फ्रेंड्स आप अपने स्मार्ट वॉच से यहाँ पे कॉल कीजिएगा, SOS पे क्लिक कीजिएगा तो SOS का यहाँ पे आपको ये फीचर यहाँ पे मिल जाता है कॉल करने के लिए। तो आप contact save कर सकते हैं एक एक करके और SOS को भी आप यूज कर सकते हैं। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पे आपको डायल सेटिंग का ऑप्शन मिलता है जिसमें आप अपना फोटो लगाते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, डायल सेटिंग पे क्लिक कीजिएगा। क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स आपके सामने बहुत सारे wallpaper यहाँ पे दिख जाएंगे। तो अगर आपको इसमें से कोई लगाना है तो इस पे क्लिक कीजिएगा। क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पे गॉट it का ऑप्शन मिल जाएगा। ठीक है, तो जैसे ही आप गॉट it पे क्लिक कीजिएगा तो ये फोटो लगना स्टार्ट हो जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, लेकिन मैं आपको बताता हूँ कि आप अपना फोटो यहाँ पे कैसे लगा सकते हैं। तो सबसे आपको नीचे जाना है, नीचे यहाँ पे कस्टम डायल का ऑप्शन दिखेगा, सिंपली आपको इस पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे सिलेक्ट पिक्चर पे, सिलेक्ट इमेज पे आपको क्लिक करना है। क्लिक कीजिएगा तो आपकी गैलरी यहाँ पे खुल जाएगी। यहाँ से आप जो फोटो लगाना चाहते हैं वो लगा सकते हैं।
जैसे मेरे को फ्रेंड्स ये वाला फोटो यहाँ पे लगाना है तो मैं उसको सिंपली सिलेक्ट करूंगा। तो सिंपली हम इस पर क्लिक करेंगे तो ये बड़ा हो जाएगा यहाँ। उसके बाद फ्रेंड्स आप इसको एडजस्ट भी कर सकते हैं, नीचे से भी आप इसको छोटा बड़ा यहाँ पे कर सकते हैं। उसके बाद आपको यहाँ पे सही पे टिक कर देना है तो फोटो यहाँ पे शो होने लग जाएगा। टाइम को नीचे करने के लिए यहाँ पे क्लिक करना है तो नीचे टाइम शो करने लगेगा। आप जहाँ टाइम करना चाहते हैं वहाँ कर लीजिएगा, ठीक है। यहाँ पे मैं क्लिक करूँगा ताकि नीचे जो टाइम है हमारा शो करे, तो इस तरीके से शो करेगा। उसके बाद आपको क्या करना है कि सिंपली इंस्टॉल पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इंस्टॉल पे फ्रेंड्स यहाँ पे क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पे आपको गॉट it का ऑप्शन मिल जाएगा। तो सिंपली आपको गॉट it पे क्लिक कर देना है। तो फोटो यहाँ पे लगना स्टार्ट हो गया है। और जैसे ही ये 100% होगा, यहाँ पे डायल इंस्टॉलेशन लिख रहा है, जैसे ये 100% होगा तो ये वाला फोटो अपने स्मार्ट वॉच में शो करने लग जाएगा। तो इस तरीके से आप इसमें फोटो भी लगा सकते हैं। थोड़ा सा वेट करते हैं कि हमारा फोटो कैसे दिखता है। और यहाँ पे अपडेट सक्सेसफुली लिख के आ गया है और आपका स्मार्ट वॉच एक बार बंद होके चालू होगा यहाँ पे देखिए, और कुछ इस तरीके से आपका फोटो यहाँ पे दिखने वाला है। ठीक है फ्रेंड्स, आप यहाँ पे देख सकते हैं जितना ही कम MB का फोटो रहेगा यहाँ पे क्लियर आएगा, साफ आएगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो यहाँ पे स्क्रीन की क्वालिटी अच्छी है इसकी, इसलिए फोटो यहाँ पे अच्छा दिख रहा है, आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। T800 ultra smart watch में आपको इतना अच्छा स्क्रीन नहीं मिलता है, थोड़ा इससे लो मिलता है उसमें। ठीक है फ्रेंड्स, अब यहाँ पे आपको बैक जाना है, आपने फोटो लगाना सीख लिया। अब फ्रेंड्स यहाँ पे आपको मिल जाता है और 3-4 फीचर यहाँ पे रीसेट करने का, रिमूव करने का। यहाँ से फ्रेंड्स अपने स्मार्ट वॉच को आप रीसेट कर सकते हैं। अगर आप रिमूव करते हैं तो आपके स्मार्ट वॉच का सारा डाटा डिलीट हो जाता है और आपका स्मार्ट वॉच बिल्कुल नया जैसा हो जाता है। ठीक है, उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पे अदर्स का ऑप्शन मिलेगा। अदर्स पे क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स अगर आपका स्मार्ट वॉच वाइब्रेट नहीं कर रहा है तो आप इसको ऑन कर सकते हैं यहाँ से। उसके बाद OTA upgrade मिलता है, बैकग्राउंड सेटिंग मिलती है, बैकग्राउंड में आप चेक कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे प्राइवेसी सेटिंग मिलती है, ये नई सेटिंग शो कर रही है, ये ऑन ही नहीं हो रहा है फ्रेंड्स। यहाँ पे देखिए क्लिक करने के बाद ऑन ही नहीं हो रहा है। तो ये सारी सेटिंग्स आपको यहाँ पे मिल जाती है। उम्मीद करता हूँ फ्रेंड्स ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। कोई भी दिक्कत, कोई भी परेशानी आ रही हो तो आप मेरे से कमेंट करके पूछ सकते हैं। फ्रेंड्स मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।